विशाल मेगामाट की जो है एक वीडियो जिसमें मैं आपको शाहता शेयर करने जा रही हूँ विंटर कलेक्शन तो यहां पर काफी अच्छा विंटर कलेक्शन आ रखाता लड़कियों के लिए वुमन्स के लिए बॉइस के लिए गर्ल्स के लिए जैंड्स के लिए और अबिलेबल हैं दो लेने पर आपको अच्छा कासा डिसकाउंट है यह यलो वाला मुझे परस्नली काफी अच्छा लगा था बट इसका थोड़ा प्राइज यह था बाइट टू गेट रुपीज आफ करके इस तरह के से अलग-अलग काफी सारे जो है यहां पर आपको स्व अच्छा देखने को वुलन कुर्तीज देखने को लेडीज के सब आपको मिलेंगी और काफी चीजों का मैंने आप पर प्राइज मेंशन करने की कोशिश किये जैसे इस तरह के की लॉग एक स्वेटर थी जिसका रप्राइज था एक नाइटी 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 तो इस तरह के से यह रोवाइज लगे हुए थे पोचो और स्वेटर्स और टी शिर्ट्स तो भीड करोना के होते हुए भीड यहां पर थी मैं नहीं कहूंगी कि भीड नहीं थी भीड काफी अच्छी खासी भीड थी तो अगर आप जाते हैं यहां शॉपिंग करने के पीज जो है प्राइस था इसको आप जीन्स के साथ कर सकते हैं अग देखेंगे तो इस तरह किसे कुछ यहां पर जो है टॉप्स वगरा भी लगे हुए तो जो हलके एकदम बोलते हैं लाइट वेटिड थे और कुछ एक गर्मियों के कपड़े यहां पर देखने को नहीं मि जाके चेक आउट कर सकते हैं और जाके पाइ कर सकते हैं तो यह एक खुर्ती थी जो की बुलन में ही थी और यह वाली खुर्ती जो बुलन में नहीं थी तो मैं आप से कह रही हुए नहीं कि कुछ कपड़े बुलन के देखने को मिल रहे थे और कुछ नहीं मिल रहे थे तो इस तरीके से आप एक उर्टीज लगी भी है जिनका प्राइज में आपके शास शेयर किया है तो कहीं कहीं जो हमें आपको औरिजिनल आवाद सुनाने के भी कोशिश करूगी अब यहां पे मैंने पहले आपको दिखाई एक जैके जो की 1599 रुपे की थी अब यहां पे एक हाफ जैके थी जिसके साथ ये टीशित का पेयराफ करके ये लोग सेल कर रहे थे और इसी तरीके जैकेट थी जो की मुछे ठीक लगी उतनी कोई खास नहीं लगी वो भी थी और ये कुर्टी मुझे बहुत प्यारी लग रही थी यहां पे आपको गरम कुर्ती अभी ये वाली सेक्शन में गरम कुर्ती नहीं है सारा अलग अलग प्राइस की जो है यहां पे कुर्तिया थी अब जब हम अपने लिए शौपिंग करते हैं तो कई बार मम्मी का भी धिहान रखते वें खाडिगन भी थे जो की लेडिज पहनती है मम्मी पहनती है तो हम भी पहनते है ऐसी बात नहीं है तो अलग-अलग कलर में अलग-अलग साइज में अवेलेबल थे और अलग यहां पर दुबारा से बुलम कॉर्टी के साथ में ही कुछ कॉटन की कुर्टी भी लगी वी थी इन्होंने यह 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 नहीं अटाया क्योंकि कई लोग इस ताइम पे भी घर्मियों के कप्ड़े खरीगते हैं तो कुछ थोड़ा बहुत ऑक्सिजन करके यह लोग बेचते हैं तो यहां पर मैं आ गई थी बच्चों के सेक्षन में और बच्चों का सेक्षन में इतनी अच्छी जैकिते लगी थी ना मुझे परस्नली काफी अच्छी आ रही थी यहां से मैं अपने बेटी के लिए भी कप अधर नहीं आ रही थी जो मुझे पसंद आ रही थी ओ फोर तू फाइव यर्स के बच्चों की जैकित थी तो वह नहीं लेके ले पाई तो इस तरीके से यह भी लगे वेते पूरा सैट था इनका टीशेट और गरम टीशेट और इनका उपर की आप बोल सकते निचे की पज चोटे आपको 6 मंत के बच्चों के से यह स्टार्ट हो गए थे 6 तू 5-7 यर्स था के बच्चों का यह था और अलग अलग जगह पर अलग अलग बच्चों के कंपार्टमेंट करके लगाए था न्यूबॉर्न बेवी के सेक्शन अलग है फिर 1st to 2 years के बच्चों का सेक्शन अलग है उसके बच्चों के सेक्शन अलग है तो काफी अच्छा जो इन बच्चों के कपड़ों का भी कलेक्शन यहां पर आया हुआ था यह देखे यह देखे यह लेने पर 50 रुपीज ओफ है तो यह 259 रुपीज की थी और यह की यल्लो वाली है अगर आपका बच्च्च साथ आठ या दस साल का है तो उनके लिए बच कपड़े बहुत अच्छे हैं क्योंकि अगर आप दो लेते तो 50 रुपीज का आपको आफ मिल जाता है न्यूबून बेबीज के लिए कुछ इस तरह की के सूट से पूरा पैक हो जाए जिनको जम सूट भी बोला जाता है कि ए यह देखना है पूरा सेट है 500 रुपे का अच्छा यह खाली यह काते नहीं है यह सुर्फ उपर का है अच्छा जैकिट है ना यह सट्टस के पास है ना आजाओ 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 हется हुँ कि कैप कैसी लग दिखा है तो इस तरीके की एक बड़े से काट में हैं जो कुछ कपड़े रखे वे जिसमें टॉय जो बोलते हैं आप उपर के टॉप थे नीचे की पजामी थी कैप यह था और इनर वेर भी इसमें थे बट इसमें ज्यादा से ज्यादा बच्ची कपड़े जो थे बॉइस के थे मैं इसमें कैप जो है डूंड रही थी जो कि मुझे नहीं मिली सब पे बॉइ लिखा वा था फिर यह जो था टी-शिट यह भी अच्छा लग रहा था फिर अगें यह चोटा था यह six month के बच्चे के लिए था तो इस वक्त में जिस section में रूपीज का है इस वक्त में जिस section में हूँ यह new born babies के लिए है मतलब जीरो टू six to seven month के बच्चे के लिए यह कपड़े हैं तो यह मैंने बाय नहीं किये बर पाच्छे लग रहे थे तो यह section भी मैंने आपको दिखा दिया अच्छे से